दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल हिंदी पौराणिक कथाएं पर रोज रात में करो। पत्नी के साथ एक काम सफलता अवश्य मिलेगी। आपको मालामाल होने से कोई भी नहीं रोक सकेगा। इसी के साथ वीडियो में हम जाने के ऐसे पांच कामों के बारे में जो आपको रात के समय कभी भी नहीं करने चाहिए, वरना ऐसे घरों से महालक्ष्मी नाराज होकर चली जाती है। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। दोस्तों, हमारे दिन की शुरुआत सूर्य उदय और शाम की शुरुआत सूर्यास्त से होती है। सूर्य उदय और सूर्य को दिन और रात का संधि समय माना जाता है, इसलिए शास्त्रों में इस समय को काफी महत्वपूर्ण माना गया है। शास्त्रों में बताया गया है कि सूर्य अस्त के बाद कुछ कामों करना शुभ नहीं माना जाता। कई घरों में रहने वाले लोगों की तरक्की नहीं होती। उसके पीछे का कारण वास्तुदोष हो सकता है। इन दोनों को बढ़ाने में कई बार हमारी गलतियां, हमारी आदतें भी शामिल हो। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ काम ऐसे हैं जो घर की महिलाओं को कभी भी रात में नहीं करने चाहिए। इससे उल्टा घर में ही गरीबी आती है। तो दोस्तों, महिलाएं अगर चाहे तो घर को नर्क बना सकती है और अगर चाहे तो घर को खुशियां से महल भी बना सकती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं महिलाओं को यह बात का कभी भी नहीं करनी चाहिए? दोस्तों, आप यकीन मानिए, जब भी कोई महिला घर में रात के समय इन पांच कामों को करती हैं तो यकीनन करीबी अपना आवास बंगाल होने लगता है। तो चलिए जान लेते हैं कौन से हैं वह काम, और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा होगा काम है। रात के समय पत्नी के साथ पति को जरूर करना चाहिए, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर ले। दोस्तों, नंबर एक, बहुत से लोग समय की कमी या कपड़े के रंग उतर, मगर यह एक तरह का वास्तु दोष है। माना जाता है कि रात के समय नकारात्मक शक्तियां हवा में विचरण करती है और उनके हसन से आप में नकारात्मकता सकती है। तुझे गलती आपको रात के समय नहीं करनी चाहिए। इसी तरह से बहुत से लोगों की आदत होती है कि रात में जूठे बर्तन रखकर सो जाते हैं। अगर ऐसा करने से मां अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है। इससे घर में दरिद्रता सकती है।
इसीलिए रात में ही बर्तन साफ करके सोना चाहिए। झूठे बर्तन नहीं छोड़नी चाहिए। कई लोग रात को सोते समय और सिरहाने की तरफ रख देते हैं, जबकि यह बिल्कुल गलत है। ऐसा करने से घर में अशांति पैदा हो सकती है। साथ ही दिमागी तनाव बहुत से लोगों की आदत होती है कि पूरी रात में अंधेरे में ही नींद आती है, मगर वास्तुशास्त्र के अनुसार एकदम अंधेरे कमरे में नहीं सोना चाहती कि रोशनी आप जरूर करें। इस सकारात्मकता बनी रहती है या किसकी जगह पर आप कमरे में देसी घी का दीपक जलाकर भी सो सकते हैं। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। कई लोग बाहर से आकर बिना पैर कोई सीधे ही सो जाते हैं, लेकिन ऐसा करने से व्यक्ति की किस्मत उससे रूठ जाती है, क्योंकि ऐसा करना नकारात्मकता भी व्यक्ति के अंदर प्रवेश कर जाती है। नंबर तीन, रात के समय कई लोगों को देर से सोने की आदत है। शास्त्रों के अनुसार यह सही नहीं। ऐसा करने से स्वास्थ्य को भी नुकसान होता है और जांच ही बात तो दोस्त ही लगता है, उसे घर में दरिद्रता आती है। रात के समय कभी भी पूजा घर को खाली ना छोड़े। भगवान की मूर्ति और तस्वीर पर पूरी कपड़ा डाल देना, पर्दा गिरा दें, जिससे मूर्ति दोष नहीं लगेगा। रात को सोते समय सिर यहाँ पर दरबार ना करें। दरवाजे की ओर पैर या सिर करके सोने से मृत्यु का भय बनता है। नंबर चार, मां लक्ष्मी जी की कृपा बनाए रखने के लिए घर का वास्तु मुक्त होना ही काफी नहीं है, बल्कि घर में नियमित रूप से कुछ बातों को ध्यान में रखकर भी मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है। घर में लक्ष्मी मां का वास तभी होता है जब घर में साफ सफाई हो। सूर्योदय के बाद सुबह कभी अपने घरों में साफ सफाई आदि करते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार शाम के समय खास तौर से सूर्यास्त के बाद घर में झाड़ू लगाना बिल्कुल जी शुभ नहीं माना जाता। वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह के समय घर में झाड़ू लगाना श्रेष्ठ माना जाता है, लेकिन अगर किसी कारण मजबूरी में आपको ऐसा करना पड़े तो इस बात का ध्यान रखें कि घर के कचरे को रात में ही बाहर ना फेंके। अगले दिन सुबह साफ सफाई करने के बाद ही पैन केक ही नहीं, वास्तु के अनुसार झाड़ू रखने का भी सही तरीका और दिशा होती है।
वास्तु शास्त्र के अनुसार घर की झाड़ू को सफेद रंग के धागे से बांध कर रखना चाहिए। ध्यान रहे, इसकी जी के यहाँ बहाना पहली रोहित से धन की हानि होती है। वास्तु के अनुसार पैसों की तरह झाड़ू कर रखना चाहिए। घर में झाड़ू को छुपा कर रखने से लाभ होता है, जिससे घर में दरिद्रता नहीं आती और मां लक्ष्मी का वास बना रहता है। झाड़ू को हमेशा आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। झाड़ू को रखने की सही दिशा दक्षिण दिशा है। ऐसा करने से घर में खुशियां बनी रहती है और दरिद्रता नहीं आती। रात के समय झाड़ू को घर के बाहर मुख्य प्रवेश द्वार पर रखना भी लाभकारी माना जाता है, जिससे आप मुख्य द्वार पर अंदर की ओर रखें और सुबह सुबह सबसे पहले मुख्य द्वार पर ही झाड़ू लगानी चाहिए। कहते हैं ऐसी जगहों पर झाड़ू रखने से नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती। खाना खाने की जगह पर भी झाड़ू को नहीं रखना चाहिए। खाने की जगह पर मानपुर का वास होता है। ऐसी जगह पर झाड़ू रखने के परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य खराब होने लगता है। चलिए अब जानते हैं पांचवा काम जो आपको रात के समय नहीं करना चाहिए। आपके घर में आंगन में तुलसी का पौधा जरूर लगा होगा। घर में तुलसी का होना बेहद ही शुभ माना जाता है, लेकिन सूर्य के बाद तुलसी के पौधे बस नहीं करना चाहिए और ना ही उन्हें जल देना चाहिए, जिससे धन की देवी लक्ष्मी नाराज होती है और घर के सुख समृद्धि दूर हो जाती है। जिस दिन समय सूर्य हो रहा हूँ, उस समय व्यक्ति को कभी भी सोना नहीं चाहिए और ना ही भोजन करना चाहिए। इससे न सिर्फ धन हानि होती है, बल्कि स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां भी होने लगता हैं। सूर्यास्त के बाद कभी भी अपने बालों को ना काटे और ना ही सेव करवाएं। कई लोग सूर्य अस्त के बाद बाल कटवा लेते हैं या फिर सेव कर लेते हैं। ऐसा करने से जीवन पर नकारात्मक असर होता है और धन हानि भी होती है। इसी के साथ रात के समय आपको कभी भी नाखून भी नहीं काटने चाहिए, वरना नाखून काटने वाले व्यक्ति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, यह जो थे वह काम जो रात के समय नहीं करनी चाहिए, लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे काम भी होते हैं जिन्हें रात में स्त्री के साथ करने के सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता। आचार्य chanakya एक महान ज्ञानी थे।
उनकी नीतियों के दम पर उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बैठा दिया। अगर आप भी सफल होना चाहते हैं तो आचार्य chanakya द्वारा बताया गया यह काम आप रात में जरूर करें। अगर आप भी chanakya द्वारा बताए गए इस कार्य को रात में अपनी पत्नी के साथ कर दो, आपकी बहुत ही जल्द पैसे वाले व्यक्ति बन जाएंगे। लेकिन याद रहे, आचार्य chanakya जी ने यह भी कहा है कि पत्नी के साथ यह काम रात में करने पर को बताना नहीं चाहिए, नहीं तो आप उल्टा बर्बाद हो सकते हैं। जो हमारी हिंदू सांसों में महिलाओं को देवी लक्ष्मी के समान माना गया है और कई स्थानों पर महिलाओं की पूजा भी की जाती है। आचार्य chanakya के अनुसार रात को सोते समय एक पति को अपनी पत्नी को प्यार करना चाहिए। पति पत्नी में कोई भी दूर या नहीं होनी चाहिए। अगर पति पत्नी में कोई मतभेद भी हो तो रात में जब गिले शिकवे दूर करें, अपने रिश्ते को आगे बढ़ाएं और अपने रिश्ते को और भी मजबूत बनाएं। ऐसे लोगों पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। जिन घरों में पति पत्नी रात को सोते समय आपस में प्रेम करते हैं तो ऐसा घर स्वर्ग के समान माना जाता है और ऐसे घरों को अमीर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन याद रहे, आचार्य chanakya जी कहते पिटाई गए पदों को किसी दूसरे के सामने कभी भी शेयर नहीं करना चाहिए। इस बात का जिक्र घर में कभी भी किसी से नहीं करना चाहिए, जहां तक कि अपने मित्र को भी नहीं बताना चाहिए, नहीं तो आपके घर को बर्बाद होने में समय नहीं लगेगा। आचार्य chanakya जी कहते हैं कि जब पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है तो घर में संपन्न आपकी चली आती है। वह व्यक्ति धन दौलत से मालामाल हो जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर अवश्य करें। ऐसे ही सटीक जानकारी के लिए हमारे चैनल हिंदी पौराणिक कथाएं को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।